इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे SWAN ENERGY लिमिटेड के बारे में, जिसने कि क्वार्टर टू के नंबर्स की अनाउंसमेंट कर दी। तो रिजल्ट्स की बात करें तो रिजल्ट्स की अनाउंसमेंट है लिमिटेड रिव्यू रिपोर्ट से देन मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग उसके बाद the formation of SVP between the Swan Energy Limited and Balu Forge Industries Limited. तो ये चार चीज़ें आज के दिन हुई हैं। तो डिविडेंड बोनस या फिर स्प्लिट के रिगार्डिंग हमें कोई अनदर आउटकम देखने को नहीं मिल रहा है। तो चलिए देखते हैं SWAN ENERGY के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। और दोस्तों मार्केट एस्टिमेट भी नहीं अवेलेबल है इस कंपनी पे, तो सारे फिगर लैक्स में इन करोड़ में हम लोग बात करने वाले हैं। क्वार्टर टू की अर्निंग से वन की, then last year quarter two का डेटा थर्ड कॉलम में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें, सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके। तो ईयरली इनकम की बात करें जो कि 1200 करोड़ से 1063 पे आ गई, क्वार्टरली 1100 से 1000 पे। तो इस बार की इनकम क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह हमें डाउन देखने को मिल रही है। देन अगर बात करें एक्सपेंसेस की तो 1051 से 1006 पे आ गए, क्वार्टरली 840 से 1006 पे। तो क्वार्टरली बेसिस पे एक्सपेंसेस बढ़े और ईयरली बेसिस पे खर्चे हमें इस बार कम देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं net profit for the period after tax company को कितना हुआ, जो कि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, जो कि लास्ट ईयर क्वार्टर टू में 165 करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार 67 पे आ गया, और क्वार्टर टू में 267 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो 67 पे आ गए। तो इस बार के जो प्रॉफिट है वो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह हमें डाउन देखने को मिल रहे हैं। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा ईपीएस में 6.69 से 2.28, 8 से कम होकर 2 पे आ गया। तो जिस तरीके से प्रॉफिट गिरे सेम ईपीएस में भी गिरावट देखने को मिल रही। तो ओवरऑल इस बार के जो नंबर्स हैं SWAN ENERGY के कुछ खास हमें देखने को बिल्कुल भी नहीं मिल रहे हैं। तो बिल्कुल मार्केट का भी एक एज एक्सपेक्टेड नेगेटिव रिएक्शन होगा इस पर और शेयर प्राइस में गिरावट हो सकती है। तो आपके पास SWAN ENERGY के कितने शेयर से कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।